हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम sample paper of unit test या पीरियोडिक टेस्ट जिसे कहा जा रहा है, जो कि जुलाई 2024 में होने वाले हैं। जैसे आप लोगों के स्कूल खुलेंगे आप लोगों के पीरियोडिक टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे, उसके बारे में आज हम देख रहे हैं। आज हम class 8 का Social Science का, आ, sample paper देख रहे हैं, unit test का। जिससे पहले एक दो साइंस का हम देख चुके हैं, बाकी सभी सब्जेक्ट के unit test अगर आप चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आप लोगों के लिए बना दूंगी। तो आइए देखते हैं, फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो ये जो मार्क्स है 20 मार्क्स का आपका इसका एग्जाम होने वाला है, 20 मार्क्स का एग्जाम है और एक घंटे इसका समय होने वाला है। स्टार्टिंग के जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है 1 मार्क्स के, मैं साथ साथ में मार्क्स आप लोगों को बता दूंगी। हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही देखेंगे। In Nepal the struggle of democracy start in Nepal के अंदर जो डेमोक्रेसी स्ट्रगल है वो कब स्टार्ट हुआ था? 1990 में। तो ये आप आंसर याद कर लीजिएगा, मैं फर्स्ट टू फिफ्थ आपको, अ, इकट्ठे इंग्लिश मीडियम के करवा देती हूँ, फिर हिंदी मीडियम के करवा दूंगी। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the father of the constitution, the father of the Indian constitution is doctor Bhimrao Ambedkar. A answer यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, a layer parallel is soil is called as soil erosion. जैसे कि सॉइल की ये जो परतें होती है, पैरेलल लेयर्स होती है, तो इसको हम क्या कहते हैं? Soil horizon. Black soil is very suitable to grow. जो ब्लैक सॉइल है वो किसके लिए सबसे अच्छी होती है? कॉटन के लिए। कॉटन बहुत अच्छे से ग्रो होता है ब्लैक सॉइल के अंदर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं, dams are built for generation. Dams का क्यों बनाया जाता है? इलेक्ट्रिसिटी के लिए। मोस्टली किस लिए बनाया जाता है? इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए। एक बार हिंदी में भी देख लेते हैं हम। नेपाल में लोकतंत्र के लिए संघर्ष डैश में शुरू हुआ था 1990 में। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान के जनक किसे कहा गया है? भारत के संविधान के जनक भीमराव अंबेडकर, बी आर अंबेडकर हो जाएगा इसका आंसर, ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, मिट्टी में समांतर समानांतर एक परत को डैश कहा जाता है, मृदा क्षितिज। क्वेश्चन नंबर 4, काली मिट्टी उगाने के लिए उपयुक्त है कपास। ठीक, काली मिट्टी किसके लिए उपयुक्त है? कपास के लिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, बांध डैश के उत्पादन के लिए बनाए जाते हैं। तो बांध किसके लिए बनाए जाते हैं? जो बांध है वो बिजली उत्पादन के लिए बनाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए क्या है, संविधान क्या है? संविधान नियमों और सिद्धांतों के एक समूह के रूप में कार्य करता है जिस पर देश के सभी लोग सहमत हो सके तथा यह तय कर सके कि वे देश को किस तरह से संचालित करना चाहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 6, ये, अ, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ तक 1 मार्क्स का था, क्वेश्चन नंबर 6 जो है वो 2 मार्क्स का है। क्वेश्चन नंबर 6 एंड 7, तो संविधान क्या है? संविधान नियमों और सिद्धांतों का एक समूह है, समूह के रूप में कार्य करता है जिस पर सभी लोग सहमत हो सके और तय कर सके कि देश को किस तरह से संचालित करना, मतलब किस तरह से कोई डिसीजन लेना है उसके बारे में। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 देखिए क्या कहा गया है, मिट्टी कैसे बनती है? ये भी 2 मार्क्स का है। मिट्टी देखो क्या है, मिट्टी पृथ्वी पर पाए जाने वाले कार्बनिक पदार्थों, खनिज तथा अपक्षय चट्टानों से बनी होती है। यह अपक्षय की क्रिया के प्रक्रिया के माध्यम से बनती है। तो क्या होता है, मिट्टी जितने भी कार्बनिक चट्टानें होती हैं, ये, अ, कार्बनिक पदार्थ और खनिज जो, अ, चट्टानों पर मिलते हैं, उनके अपक्षय से, उनके टूटने से बार बार जब टूट टूट के बारीक हो जाती है तो उससे क्या बनती है, मिट्टी बनती है। तो अपक्षय की प्रक्रिया से क्या बनती है, मिट्टी बनती है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, what is a constitution? A constitution help serve as a set of rule and principle that all person in a country can agree upon as the basis, basis of the way in which they want to country to be govern. क्या कहा गया कि कॉन्स्टिट्यूशन हेल्प करता है सर्व रूल और प्रिंसिपल को चलाने के लिए, जो कि क्या हो, जिससे कि पूरी कंट्री के लिए क्या हो, एक तो अच्छा हो, सेकंड क्या हो, उस, जो कंट्री है उसको चलाया जा सके, गवर्न किया जा सके उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, how is soil form? Soil किस तरह से फॉर्म होती है? Soil is made up of organic matter, minerals and weathering rock found in the on the earth. It happened through the process of weathering. आप वेदरिंग की प्रोसेस का ये क्वेश्चन भी कर सकते हैं कि वेदरिंग क्या है, तो ये भी आप सर्च करके आ, इसको भी लर्न कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे आप, ये question eight and nine question three three marks के हैं, ठीक है। अब देखिए क्या कहा गया है, संविधान सभा ने सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रस्ताव क्यों रखा? जो संविधान सभा थी वहां पर सार्वभौमिक व्यता मस-, वयस्क मताधिकार मतलब कि अठारह से, अ, ऊपर जो भी है वो वोट कर सकते हैं और सभी लोग वोट कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी जाति धर्म से हो। तो आपको पता होना चाहिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या होता है कि सभी को वोट करने का अधिकार होना चाहिए जो अडल्ट हो चुके हैं, अठारह से ऊपर हो चुके हैं, का प्रस्ताव क्यों रखा? तो देखो क्या इसका आंसर होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जब वे संविधान का मसौदा तैयार कर रहे थे तो संविधान सभा के सदस्यों ने महसूस किया कि स्वतंत्रता संग्राम ने लोगों को सार्वभौमिक वैसे मताधिकार के लिए तैयार किया है। इससे लोकतांत्रिक मानसिकता को प्रोत्साहित करने और पारंपरिक जाति, वर्ग, लिंग पदानुक्रम के चुंगल को तोड़ने में मदद मिलेगी। मतलब क्या है, जिसमें सभी लोगों को अगर वोट करने का अधिकार मिल जाएगा तो क्या होगा, एक समानता आएगी ना, जो असमानता लोगों के बीच में है, डिस्क्रिमिनेशन है, भेदभाव है, उसको क्या किया जाएगा, हटा दिया जाएगा। सबको वोट करने का अधिकार मिलेगा तो जिसमें अपॉर्चुनिटी है वो उसको क्या करेगा, उसका यूज कर सकेगा। तो कि-, क्योंकि लोकतंत्र, हमारी जो, अ, संविधान है वो क्या है, लोकतंत्र को बढ़ावा देता है और लोकतंत्र क्या कहता है, जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि पारंपरिक जाति, वर्ग, जो लिंग अनुपात में भेदभाव किया जा रहा था उसको क्या किया जाए, कम किया जाए, इसीलिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार पर जोर दिया गया था। एक बार इंग्लिश में देख लेते हैं question, why did the constitution assembly propose universal adult suffrage? तो देखो क्या आंसर हो जाएगा इसका, हम यहाँ पे देखते हैं। When they were drafting the constitution, the member of the constitution assembly felt that the freedom struggle had prepared the message of the universal adult suffrage and that this would help encourage to democratic mindset. एक तो डेमोक्रेटिक माइंडसेट को क्या मिलेगा, एनकरेजमेंट मिलेगी। Break the cultures of the traditional caste, class, gender hierarchy, जो ये इनके बीच में भेदभाव किया जा रहा था उसको क्या किया जाएगा, ब्रेक कर दिया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, पौधों और जानवरों के संरक्षण के लिए सरकार द्वारा उठाए गए किन्हीं दो कदमों के नाम बताइए। जो पौधों और जानवरों को संरक्षण, उनको बचाने के लिए जो सरकार द्वारा कदम उठाए गए उनके बारे में बताना है। तो ये क्वेश्चन तीन नंबर का है, तो आइए देखते हैं क्या आंसर हो जाएगा इसका। तो देखो सबसे पहले क्या सरकार द्वारा उठाए गए दो कदम निम्नलिखित है। फर्स्ट इसमें से क्या है, इनमें हमारे प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीवों की रक्षा के लिए राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव अभ्यारण्य, बायोस्फीयर रिजर्व स्थापित किए गए। तो ये कुछ चीज़ें स्थापित की गई जिससे कि क्या किया जाए, प्राकृतिक वनस्पतियों और वन्य जीवों को जो वहाँ पे जीव रह रहे हैं उनको बचाया जा सके, संरक्षित किया जाए। इनमें शेरों, बाघों, हिरणों, महान भारतीय बस्टर्ड और मोरों की हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया। आपको पता होगा कि जैसे मोरों की हत्या या बाघ को अगर ऐसे कहीं शिकारी, शिकार को बंद कर दिया गया तो कुछ रूल्स बनाए गए और उनको रिजर्व करने के लिए क्या कर दिया गया, कुछ जगह को स्थापित कर दिया गया कि यहाँ पे क्या बनाया, बायोस्फीयर रिजर्व बना दिया है, वन्य जीव बना दिया, राष्ट्रीय उद्यान बना दिया, जहाँ पर क्या होगा, एक तो हंटिंग नहीं होगी, शिकार नहीं किया जाएगा, सेकंड आप देख के देख कर आ जाओ, वहाँ पे उनका ध्यान भी रखा जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, name any two step of the government take has taken to conserve plant and animal. तो क्या टू स्टेप्स लिए गए हैं, देखो ये लिखा गया है यहाँ पे, It has set up national park, wildlife sanctuaries, biosphere reserve to protect our natural vegetation and wildlife. And second, it has banned to kill the lions, tiger, deers, great Indian bustards and peacock. इनको क्या करने पे, किल करने के लिए क्या कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है। तो दो बहुत ही आसान है, आपको आते होंगे ऐसे क्वेश्चन, जरूर कोई क्वेश्चन छोड़ना नहीं है यूटी में, चाहे यूटी हो चाहे मिड टर्म हो चाहे फाइनल टर्म हो, कभी बस ये ध्यान रखना है कि कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है आपको। क्वेश्चन नंबर जो टेन है वो यहाँ पर फाइव मार्क्स का क्वेश्चन नंबर टेन है और इसके अंदर और दिया जाएगा, और दिया जा रहा है, मतलब या तो आपको एक क्वेश्चन करना है या इसके अलावा अलग क्वेश्चन है, दोनों ही हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट क्या है, संविधान के प्रारूपण के दौरान देश को किन मुद्दों का सामना करना पड़ा। तो देखो क्या कहा, जब संविधान लिखा जा रहा था तो क्या क्या समस्याएं आई, इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है। जब संविधान लिखा जा रहा था, रहा था तब भारत काफ़ी उथल पुथल से गुजर रहा था। देश का भारत और पाकिस्तान में विभाजन का आसान था, मतलब उस समय भारत और पाकिस्तान विभाजित हो रहा था। कुछ रियासतें अपने भविष्य को लेकर अनिर्णित थी, लोगों की विशाल समूह की सामाजिक आर्थिक स्थिति निराशाजनक थी। उपरोक्त कुछ मुद्दे थे जिनका सामना देश के संविधान के रूप में किया जा। एक तो जनसंख्या बहुत थी, ऊपर से भेदभाव बहुत था और क्या कह सकते हैं भारत पाकिस्तान का विभाजन हो रहा था। ये कुछ समस्याएं थी जिससे क्या था, संविधान को जूझना था और नया जो संविधान है सबके हित के लिए बनना था। इसके और में देखते हैं क्या क्वेश्चन है। इसके और में दिया गया है मृदा संरक्षण के तरीकों का वर्णन कीजिए। तो तीन तरीकों का वर्णन करना होगा इसके अंदर। तो देखो हम हम सभी का उल्लेख कर देते हैं कि क्या क्या है। तो देखो सबसे पहले मल्चिंग आ जाएगा। मल्चिंग पौधों के बीच में नंगी जमीन को पुआव और जैसे कार्बनिक पदार्थ की परत से ढकने की प्रक्रिया है। मतलब पौधों के बीच में जो जगह खाली जगह रह जाती है वहाँ पे कार्बनिक पदार्थ से ढक देते हैं। यह मिट्टी की नमी को बनाए रखने में योग, योगदान देता है। सेकेंड क्या है, टेरेस फार्मिंग। टेरेस फार्मिंग खेती की वह विधि है जिसमें खड़ी ढलानों पर चौड़ी सपाट सीढ़ियाँ या सीढ़ीनुमा खेत बनाए जाते हैं। इस तरह से खेत बनाए जाते हैं ताकि फसल उगाने में समतल सतह उपलब्ध हो और वे क्या अप, अपवाह और मिट्टी के कटाव, जैसे पानी क्या करेगा यहाँ से जाएगा यहाँ रुक जाएगा, जो जाएगा नीचे यहाँ रुक जाएगा, तो जो इस तरह से जाएगा तो क्या करेगा वो मिट्टी को भी ले जाएगा। तो सीढ़ी नुमा क्या बनाए गए थे, खेत बनाए गए थे। उसके बाद देखो क्या कहा गया, अंतर फसल।
अंतर फसल में अलग-अलग किस्मों, अलग-अलग फसलों को वैकल्पिक पंक्तियों में उगाया जाता है। मिट्टी की बारिश से बचने के बहाव से अलग-अलग समय पे बोया जाता है। क्या करें, यहाँ पे अलग फसल उगा दी, यहाँ पर अलग फसल उगा दी, तो इस तरह से उगाया जाता है। या इसके बाद समोच्च जुताई, ढलान से नीचे की ओर पानी के प्रभाव के लिए प्राकृतिक अवरोध बनाने के लिए पहाड़ी ढलान में समोच्च रेखाओं के समांतर जुताई का समोच्च जुताई कहा जाता है। देखो क्या क्या इस तरह यहाँ पे इस तरह से बार्डर लगा दी ना, यहाँ पे तो क्या होगा, सीढ़ी, एक सीढ़ी बन जाएगी जिससे कि पानी सीधा बहे ना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आश्रय बेल्ट, हवा की गति को रोकने के लिए कुछ क्षेत्रों में पेड़ों की पंक्तियों को आश्रय बेल्ट लगाया जाता है। आश्रय बेल्ट देखो क्या कहा जा रहा है कि जैसे मानो कि कहीं खुली हवा, जहाँ खेत है, खेत में खुली हवा चल रही है, तो यहाँ पे क्या कर दिए, बड़े-बड़े पेड़ लगा दिए। इस जगह पे क्या किए, बड़े-बड़े पेड़ लगा दिए, जिससे कि क्या होगी, ह-, हवा क्या है एकदम सीधी मिट्टी को उड़ाकर नहीं ले जाएगी, वो क्या होगी, पेड़ों से टकराकर वहीं रह जाएगी। इसके बाद समोच्च अवरोध, इसमें क्या कहा गया, समोच्च अवरोध रेखाओं में अवरोधन बनाने के लिए पत्थर, घास, मिट्टी का उपयोग किया जाता है। पानी इकट्ठा करने के लिए अवरोधों के सामने खाइयाँ बनाई जाती हैं। उसके बाद है रॉक डैम, यह नालियों मिट्टियों को नुकसान को रोकता है ताकि पानी के प्रवाह को धीमा करने के लिए चट्टानों को ढेर कर दिया जाता है। अब एक बार इंग्लिश मीडियम में भी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में देखते हैं, what were the some issues that the country was facing during the drafting of the constitution? When the constitution was being written, India was going through the considerable turmoil. The partition of the country into India and Pakistan was immediate. Some of the partial states that remained undecided about their future. Social economic condition of the vast mass of Indian people appeared dismal. Of the above were some issues that country was facing during the drafting of the constitution. अभी हिंदी में जब पढ़ा रही थी सारा समझाया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 और में दिया गया है describe method of the soil conservation. तो आपको मेरे चैनल पर सभी unit test, सभी सब्जेक्ट के सभी क्लासेस के मिल जाएंगे, तो शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स में और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट देखो क्या है, some common method to soil conservation are, देखो यहाँ पे दिए गए हैं। सबसे पहले मल्चिंग दिया गया है। Mulching is the process in the covering the bare ground between plant with a layer of organic matter like straw is contribute it remaining in soil moisture. Next क्या है, terrace farming. Terrace farming is the method of the farming in which broad flat step of terrace are made of steep slope on the flat surface available to grow crop for reduce runoff and soil erosion. Question intercrossing, देखो इंटर, इसमें क्या कहा गया है, intercropping. In intercropping, uh, in different crop are grown in alternate rows and sown different time to protect the soil and being washed away by rain. उसके बाद कंटूर प्लाउइंग में देखो क्या कहा गया, ploughing parallel to the contour to the hill slope to form a natural barrier for water to flow down and slope is called contour ploughing. Hindi medium में जब करवाया है मैंने सारे अच्छे से समझाया है, बस अब आपको रीड करके समझा देते हैं।
Shelter belts. A row of the tree were planted to the certain area to check wind movement are called shelter belt. उसके बाद contour barrier, stone, grass, soil are used to build barrier along contour trends are the made of front in the barrier to collect water. Rock dams, these prevent gullies and the further soil loss since rock are piled up to slow down the flow of water. तो सभी सब्जेक्ट के आपको Sample paper मिल जाएंगे, आप अच्छे से तैयारी करके अच्छे नंबर ला सकते हैं। Thank you.